हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। हम लोग Bihar S T T computer science preparation कर रहे हैं लास्ट दो मंथ से। अभी हम लोग इसका mock test देख देख रहे हैं। हम लोग अब तक इसका छः mock test दे चुके हैं हम लोग। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरे वीडियो लाइक कर दें। अगर आप mock test दे रहे हैं तो वीडियो को पॉज करें, एक से लेकर सौ तक आप नंबर लिखें ताकि आपको टिक आउट कर लें कितना सही है कितना गलत है आपका। और अभी एडमिट कार्ड का प्रॉब्लम चल रही है कि अभी तक एडमिट कार्ड आया नहीं, आने वाला था पच्चीस तारीख को, लेकिन आज सत्ताईस हो चुका है। तो देखते हैं कब तक आएगा। कुछ भी कहना मुश्किल है, लेकिन एग्ज़ाम होने के चांसेस है, क्योंकि अगर एग्ज़ाम नहीं होगा तो गवर्नमेंट और क्या करेगा। गवर्नमेंट हम लोग को लेके, स्टूडेंट को लेके काफ़ी ख़राब पोजीशन में है, क्योंकि वो लोग सोचते ही नहीं कोई भी स्टूडेंट के बारे में। लेकिन आप लोग घबराए नहीं, हिम्मत नहीं हारे, एग्ज़ाम की तैयारी करते रहें। तो देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर वन से। पहला क्वेश्चन क्या है मेरा, Which memory device is generally made of semiconductor. इन सब में से ऐसा कौन सा डिवाइस है जिसको बना हुआ होता है सेमीकंडक्टर से? तो इसका आंसर आपको पता है, इसका हो जाएगा आपको रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी, जो कि आपका वोलेटाइल मेमोरी है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो, An instruction in a programming language that is replaced by sequence of instruction prior to assembly और कंपाइलिंग इज नोन एज। देखिए ये क्या कह रहा है आपका, इसमें क्या कह रहा है, बहुत सारे इंस्ट्रक्शन को हम शॉर्ट फॉर्म में करते हैं, कंपाइल कर देते हैं ताकि उसको हम लोग बार बार यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए आपका बीस लाइन में कोड है, उस कोड को आपको बार बार यूज़ करना है आपको आने वाले प्रोग्राम में, तो उस बीस लाइन कोड को है ना एक सिंपल लाइन में उसको हम लोग कन्वर्ट कर देते हैं, उसको हम लोग कंपाइल कर देते हैं, उसको हम लोग कहते हैं मैक्रोस कहते हैं। इसका आपको हो जाएगा टू का बी। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं हम लोग। The code where all successive number differ from the preceding number by single bit is, मतलब ऐसा कोड लिखा हुआ है कि आपका लगातार दो कंसेक्यूटिव नंबर एक नहीं रहेगा। मतलब कि, मतलब कि ये है, अब मान लीजिए आपका बिट वन है, फिर ज़ीरो होगा, फिर वन होगा, फिर ज़ीरो होगा, मतलब कि आपका लगातार बिट डिफर रहेगा, वन रहेगा, ज़ीरो रहेगा, वन रहेगा, ज़ीरो रहेगा, ऐसा तरह होगा। तो उस तरह को हम लोग क्या, उस तरह के कोड को हम लोग क्या कहते हैं, तो हम उसको कहते हैं ग्रे कोड। इसीलिए आपको इसका हो जाएगा थ्री का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर चार, After deletion of node from a link list it is compulsory to, अगर एक लिंक लिस्ट में से किसी भी एक नोड को डिलीट करते हैं हम, तो उसके बाद हम लोग क्या करना कंपलसरी होता है। देखिए आपको फोर्थ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि जब भी डिलीट करने के बाद हमको उस नोड को फ्री करना पड़ता है वहाँ पर से, तो इसका आपको हो जाएगा फ्री नोड ऑपरेशन हम लोग परफॉर्म करते हैं किसी भी एक नोड को डिलीट करने के बाद। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर पाँच, Which of the given operator is cascading operator. इन सब में से कौन सा ऑपरेटर है जो आपको कैस्केडिंग ऑपरेटर है उसको हम लोग कहते हैं। तो इसका आपको हो जाएगा सी नंबर। इस ऑपरेटर को हम लोग कहते हैं कैस्केडिंग। इसकी हेल्प से हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक बिट राइट मूव करते हैं फिर एक बिट लेफ्ट मूव करते हैं इसकी हेल्प से हम लोग। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर छः, Which networking device use to connect LAN और सेंट्रल डिवाइस। अच्छा, कौन सा आपका नेटवर्किंग डिवाइस है जिसकी हेल्प से काम, उसका काम क्या है, आपको लैन को और सेंट्रल डिवाइस को जोड़ना, उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग तो सिक्स आपको हो जाएगा बी हो जाएगा आपका, उसको हम लोग हब कहते हैं। हब आपका, हम लोग हब को ऐड करते हैं सेंट्रल डिवाइस से, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं हम लोग। What MySQL property is use to create a surrogate key in MySQL options are. इन सब में से कौन सा आपको माई एसक्यूएल का गिवन ऑप्शन में से कौन सा सरोगेट की है, इसकी हेल्प से हम लोग सरोगेट की को बना सकते हैं। तो इसका आपको हो जाएगा सेवन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आपका जो होता है ना ऑटो इंक्रीमेंट और फिर ऑटो डिक्रीमेंट, इस तरह कुछ होता है ना, उसको हम लोग सरोगेट की कहते हैं, जो अपने आप बढ़ता रहता है फिर कम होता रहता है, इसलिए इसका हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ हम लोग। An array element are always stored in dash memory location. जब भी हम, हम लोग एरो को क्रिएट करेंगे, उसके अंदर कुछ स्टोर करेंगे, तो वो किस तरह से स्टोर होगा, तो इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सिक्वेंशियल। हमको उसको स्टोर करेंगे तो सिक्वेंशियली स्टोर कर सकते हैं, लेकिन उसको अगर हम चाहें उसको रिट्रीव करना तो हम सिक्वेंशियली भी और रैंडमली भी उसको निकाल सकते हैं, लेकिन अगर चाहेंगे उसको सिर्फ और सिर्फ आपको स्टोर करना तो इसके लिए आपको हो जाएगा सिक्वेंशियली सिंगल, ठीक है। आठ का हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं nine number, which of the following is a computer based presentation technique. इन सब में से कौन आपका प्रेजेंटेशन टेक्निक है, तो इसका आपको हो जाएगा नाइन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। जो मल्टीमीडिया है ना, वो आपका प्रेजेंटेशन टेक्निक है। इसमें क्या होता है आपका, आपका पिक्चर है, आपका इमेज है, आपका ऑडियो, उसको हम लोग कंबाइन करके प्रेजेंट करते हैं। तो नाइन का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। मैसेज या information use to send the data is stored in an environment variable on the web server is. जब भी हम लोग ये मैसेज को, इन्फॉर्मेशन को हम लोग भेजते हैं, कहाँ भेजते हैं हम लोग, हम लोग भेजते हैं सर्वर पे, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं भेजने को। मान लीजिए कुछ हम, कुछ हमको चाहिए, मान लीजिए हमको गूगल पे कुछ सर्च कर रहे हैं, मैंने मैसेज भेजा, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग उसको रिक्वेस्ट कर रहे हैं ताकि वो हमको आंसर मेरा दे दे, हमको आंसर रिट्रीव कर दे उसका। तो इसका आपको हो जाएगा दस का सी रिक्वेस्ट हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं हम लोग। What is the default number of the lines to drop for the drop cap. आपका ड्रॉप कैप में बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है नंबर, आपको ये बताना है। तो ग्यारह का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और पता है ड्रॉप कैप क्या होता है, एक नंबर लिखते हैं, मान लीजिए कोई, मान लीजिए टी लिख रहे हैं तो टी रहेगा बड़ा, एच रहेगा इस छोटा और ई रहेगा छोटा, तो इस टी को हम लोग कहते हैं ड्रॉप कैप कहते हैं, जो नंबर आपका काफ़ी बड़ा बड़ा में आता है आपका। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर बारह। What is the maximum number of lines you can set for a drop cap. हम लोग मैक्सिमम ड्रॉप कैप को कितना बड़ा कर सकते हैं, कितना पॉइंट तक, तो इसमें आपको हो जाएगा बारह का ऑप्शन नंबर हो जाएगा, आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, डी होगा फिर आपका ए होगा, दोनों को ये देख लीजिएगा आप।
जहाँ तक हमको याद है इसका आंसर बारह नहीं होना चाहिए, इसका आंसर आपको दस होना चाहिए। मैक्सिमम वैल्यू आपको दस होता है आपका ड्रॉप कैप का। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर तेरह। How can you insert a sound file in your Word document. अगर आपको वर्ड डॉक्यूमेंट के अंदर फाइल को ऐड करना है तो किस तरह काम कर सकते हैं? तो आपको इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, फ्रॉम इंसर्ट फिर ऑब्जेक्ट मेनू ऑप्शन। इसके लिए हम लोग साउंड फाइल को ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। If a computer provide database service to other then it will be known as. आपका ऐसा कंप्यूटर जो कि उसका काम है क्या है, एज सर्वर काम करना, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? उसको हम लोग कहते हैं ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आपको डेटाबेस सर्वर। या आपको ऐसा कंप्यूटर आपको twenty four into hour, twenty four hour आपका ऑन रहता है, कहीं बंद नहीं होता है, उसका काम क्या है, एज ए सर्वर उसका काम रहता है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। Full form of U R L, आपका यू आर एल का फुल फॉर्म क्या होता है? तो जो आपको पता हो सिंपल क्वेश्चन है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। इसका आपको हो जाएगा पंद्रह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह। Which of the following is an example of utility. इन सब में से यूटिलिटी का एग्जाम्पल कौन हो सकता है आपको ये बताना है। तो आपको सोलह हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर डी एंटीवायरस। आपको एंटीवायरस है आपको तीन तरह के होते हैं, एक आपको ओएस होता है, एक आपको होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, एक होता है आपका यूटिलिटी। तो इसमें से आपका यूटिलिटी क्या है आपका, आपका वो है एंटीवायरस है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सत्रह, माइक्रो प्रोग्राम क्या होता है आपको बताना है। तो अगर माइक्रो प्रोग्राम, प्रोग्राम क्या होता है, micro program is a set of instruction है। क्या है? Set of instruction indicating the primitive operation in a system. आपको याद रखना है माइक्रो प्रोग्राम क्या है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन है जिसका काम क्या है, इंडिकेट करना प्राइमरी ऑपरेशन को, प्राइमेटिव ऑपरेशन को। सत्रह का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर अठारह, a sequence of instruction in a computer language to get a desired result is known as. आपका set of sequence of instruction को हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं प्रोग्राम कहते हैं। इसका आपको जो option number C sequence of instruction जो कि आपका एग्जीक्यूट हो रहा है उसको हम लोग प्रोग्राम कहते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं हम लोग। ए टेम्पलेट स्टोर्स, आपका जो टेम्पलेट होता है उसके अंदर आप क्या क्या चीज़ स्टोर कर सकते हैं। तो इसका आपको हो जाएगा option number D all of the above, graphics को, टेक्स्ट को, style, macros, customize word command, auto text entries, तो हम सबको सबको इसको स्टोर कर सकते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर बीस, which of the logics families has the highest maximum clock frequency. इन सब में से आपका कौन लॉजिक फैमिली है जिसका आपका क्लॉक फ्रिक्वेंसी सबसे हाई होता है? तो आपको बीस का आपको हो जाएगा option number B A S T T L आपका हाई होता है। आपको बताना है कि ए एस टी टी एल का फुल फॉर्म क्या होता है कमेंट बॉक्स के अंदर।
अब देखते हैं question number twenty one, binary tree which have special node to complete tree is called. आपका बाइनरी ट्री जो आपका इनकम्प्लीट है और उसको कंप्लीट, उसको हम लोग कंप्लीट करने के लिए उसमें हम, हम लोग क्या करते हैं, उसमें हम डालते हैं स्पेशल नोड को। तो ऐसे बाइनरी ट्री को क्या कहते हैं हम लोग, जो कंप्लीट नहीं था पहले लेकिन उसको कंप्लीट किया गया स्पेशल नोड ऐड करके, उसको हम लोग कहते हैं एक्सटेंडेड बाइनरी ट्री। आपका केस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा केस का। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर बाईस, which operator use for dereferencing of direction is. अगर आपको डी रेफरेंस करना है डायरेक्शन का तो हम लोग कौन सा ऑपरेशन यूज़ करेंगे, ऑपरेटर यूज़ करेंगे, हम लोग यूज़ करेंगे आपका स्टार ऑपरेशन। बाईस का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर तेईस देखते हैं हम लोग। And dash is a set of entity of same type that share the same properties of attribute. इन सब में से कौन है जो कि एंटिटी का सेट है जिसके अंदर आपको सेम टाइप का प्रॉपर्टी मिलेगा, तो इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। हम लोग का एंटिटी सेट क्या, क्या कहते हैं हम लोग, सेट ऑफ एंटिटीज कहते हैं इसको हम लोग, आपको याद रखना है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर चौबीस, which device amplify the signal when they are transported over a long distance. अगर हमको लॉन्ग डिस्टेंस तक हमको सिग्नल भेजना है तो हमको उसको एम्पलीफाई करना पड़ेगा क्योंकि वो जा नहीं पाएगा वहाँ तक। तो एम्पलीफाई करने के लिए हम लोग कौन सा डिवाइस यूज़ करेंगे, तो हम लोग यूज़ करेंगे रिपीटर को। आपको इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस, which of the following is a type of polymorphism in Java. इन सब में से कौन सा आपको जावा का पॉलीमॉर्फिज्म में टाइप है। आपको पता है दो टाइप का होता है पॉलीमॉर्फिज्म जावा के अंदर, एक को कहते हैं हम लोग रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म, एक कहते हैं हम लोग कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म। तो इसका आपको हो जाएगा option number A compile time polymorphism. अब देखते हैं हम लोग छब्बीस number, in the top level domains dot norm specify. अगर हम लोग बात करेंगे डोमेन में जो खरीदते हैं हम लोग तो सबसे टॉप क्या होता है, डॉट नॉर्म होता है। तो उसको कौन यूज़ करता है, तो उसका आपको हो जाएगा पर्सनल, बहुत बड़े बड़े होते हैं ना, बड़े बहुत बड़े आदमी लोग, हम लोग पर्सनल यूज़ करते हैं आपको पर्सनल साइट के लिए। इसका आपको जो option number B personal sites. अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखते हैं, which document specify the relationship between the link document and the current document. इन सब में से कौन सा आपको बताता है लिंक कर, जो बताता है आपको रिलेशन है आपका कौन डॉक्यूमेंट का between the link document and current, जो डॉक्यूमेंट आपका अभी है और जो लिंक्ड है उन दोनों बीच को कौन स्पेसिफाई करता है। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर बी आर ई वी आपका आर ई वी करता है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखते हैं, which of the following file name extension suggest that the file is a backup copy of another file. ऐसा कौन सा आपको एक्सटेंशन है जो बताता है आपको कि जो फाइल है वो दूसरे ओरिजिनल फाइल का कॉपी है, तो आपको डॉट बी ए के, इसका आपको रहेगा extension dot B A K, option number D. अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर उनतीस देखते हैं, What do you mean by vertical separation between column? अगर हम लोग बात कर रहे हैं वर्टिकल सेपरेशन की बात कर रहे हैं कॉलम का, उसका मतलब क्या होता है? तो उसका मतलब आपको होता है मार्जिन से, तो आपको उनतीस का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आपको ये याद रखना है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीस, Which among the following is a commonly used language in Android application? आप अगर यूज़ कर रहे हैं, बनाना चाहते हैं एंड्रॉयड एप्लीकेशन को, तो हम लोग कौन सा लैंग्वेज को कॉमनली यूज़ करते हैं? हम लोग यूज़ करते हैं आपको कोर जावा को, ठीक है, आपको हो जाएगा तीस का ऑप्शन नंबर डी। बाकी सी है, सी को हम यूज़ करते हैं ओएस के लिए, पी एच पी आपको हो गया बैकएंड के लिए, सी प्लस हो गया आपको बैकएंड के लिए हो गया, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस देखते हैं हम लोग। Which of the following is not type of page margin? इन सब में से पेज मार्जिन का टाइप कौन नहीं है? तो आपको पता है कि सेंटर नाम का पेज मार्जिन नहीं होता, आपका पेज मार्जिन होता है राइट लेफ्ट टॉप ये सब होता है, लेकिन आपको सेंटर नहीं होता है, ठीक है। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस, What is the full form of C MOS? आपको सी मॉस के फुल फॉर्म पूछते हैं एग्जाम में, और सिंपल मॉस का भी एग्जाम में पूछते हैं फुल फॉर्म क्या होता है। आपको याद रखना पड़ेगा कम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर, इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आपको याद रखना है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस, Which of the following is a not a font style? इन सब में से आपका फॉन्ट स्टाइल कौन नहीं है? तो इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सुपर स्क्रिप्ट, और आपका सब स्क्रिप्ट आपका फॉन्ट का स्टाइल नहीं होता है, बोल्ड है, स्टाइल रेगुलर है, ये होता है आपका। अब देखते हैं question number thirty four, this component is required to process data into information and consist of IC. इन सब में से कौन सा आपको कंपोनेंट है जो बना हुआ होता है आपका आईसी का, उसका काम क्या है इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करना। इसका आपको जो option number C CPU, CPU आपका आईसी से बना हुआ होता है और इसका काम क्या होता है इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करके एक आउटपुट निकालना। अब देखते हैं question number thirty five, MOS family includes. आपका जो मॉस का फैमिली होता है उसमें क्या क्या होता है? तो इसका आपको हो जाएगा option number C P MOS भी होता है, एन मॉस भी इसके अंदर आता है और आपका सी मॉस भी आता है। पैंतीस का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखते हैं हम लोग। Bubble sort is also known as, आपका बबल सॉर्ट का दूसरा नाम क्या है आपको मालूम है क्या? इसका आपको हो जाएगा option number C shrinking sort, इसका आपको हो गया option number C. Bubble sort को हम लोग कहते हैं श्रिंकिंग सॉर्ट, आपको याद रखना है। अब देखते हैं question number thirty seven, which one of the following option is correct. इन सब में से कौन सा आपका ऑप्शन सही है? तो देखते हैं, देखिए इसका आपको हो जाएगा, इसमें दिया हुआ क्या है, इसमें दिया हुआ आपका पहला ऑप्शन क्या है, friend function can access public data members of the class, ये सही है। ऑप्शन बी क्या है आपका, friend function can access protected data members of class, ये भी सही है। ऑप्शन डी क्या है, सी क्या है इसका, friend function can access private data members of class, तीनों का तीनों आपको सही है, इसीलिए इसका हो जाएगा आपको option number D all of these. आपका जो होता है फ्रेंड फंक्शन वो एक्सेस कर सकता है आपका पब्लिक डेटा को भी, आपका प्राइवेट को भी और प्रोटेक्टेड को भी, आपको याद रखना है।
अब देखते हैं question number thirty eight, the descriptive property possessed by each entity set is. मान लीजिए आपका एक एंटिटी है, उस एंटिटी को हम लोग उसको डिफाइन करेंगे, जो प्रॉपर्टीज किस तरह सेट करते हैं, किसके हेल्प से। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर बी एट्रीब्यूट। मान लीजिए आपका कार नाम का एंटिटी है, ठीक है, अब उस एंटिटी को कार का कलर क्या है, कार, कार का प्राइस कितना है, उस उस सब उसका एट्रीब्यूट हो जाएगा। प्राइस हो गया, कलर हो गया, पावर हो गया, इंजन हो गया, मॉडल हो गया, उसका एट्रीब्यूट हो गया। लेकिन कार क्या हुआ, कार एक तरह का एंटिटी हुआ। अब देखते हैं हम लोग thirty nine number, which device act as a protocol translator. इन सब में से कौन सा डिवाइस है जिसको हम लोग कहते हैं प्रोटोकॉल ट्रांसलेटर, और उससे काम क्या है दो अलग अलग प्रोटोकॉल को ऐड करना, ठीक है। थर्टी नाइन का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। जो गेटवे होता है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका नेटवर्किंग डिवाइस है। इसका काम क्या है आपका दो अलग अलग नेटवर्क को ज्वाइन करना, और इसको हम लोग कहते हैं प्रोटोकॉल ट्रांसलेटर। अब देखते हैं question number forty, which of the below is invalid identifier with the main method. अगर हम बात करेंगे मेन मेथड का, तो मेन मेथड के अंदर हम लोग क्या यूज़ नहीं कर सकते हैं, तो मेन के अंदर हम लोग पब्लिक यूज़ कर सकते हैं, स्टैटिक भी, प्राइवेट भी, लेकिन हम लोग फाइनल यूज़ नहीं कर सकते हैं। वो अगर फाइनल यूज़ कर लिया नहीं, देखिए हम लोग फाइनल यूज़ कर सकते हैं, हम लोग प्राइवेट यूज़ नहीं कर सकते हैं। इसका आपका जो होता है मेन फंक्शन वो प्राइवेट नहीं होता, वो सबके लिए होता है, ठीक है, आपको याद रखना है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखते हैं हम लोग। Relocation bits use by relocating loader are generated by, आपका जो होता है रीलोकेशन बिट होता है उसको आपको रीलोकेशन लोडर आपको जनरेट करता है, तो किसके द्वारा वो जनरेट होता है, तो आपको होता है लिंकर द्वारा जनरेट होता है। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर बी लिंकर। अब देखते हैं question number forty two, space between line. और आपका दो लाइन है और दो लाइन में स्पेस है, तो उसको स्पेस को क्या कहते हैं हम लोग, उसको हम लोग कहते हैं ऑप्शन नंबर ए लीडिंग, ठीक है, आपको ये भी याद रखना है। अब देखते हैं forty three number, which is not the property of attribute of behaviour of marquee tag. इन सब में से किसका मार्क्यू टैग का काम नहीं है, तो इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आपका। ए क्या कह रहा है आपका, ए कह रहा है आपका, देखिए नहीं आपका इसका हो जाएगा, इसका आपको हो जाएगा option number B blur tag, क्योंकि आपका एट्रीब्यूट जो आपका जो होता है मार्क्यू टैग, इसके हेल्प से हम लोग स्क्रॉल करते हैं, स्लाइड करते हैं, अल्टरनेट भी यूज़ कर सकते हैं इसके बदले, लेकिन हम लोग ब्लर यूज़ नहीं कर सकते, ब्लर नहीं कर सकते इसके टैग के हेल्प से। अब देखते हैं forty four number, to get the symbol dialog box click on the dash menu and choose symbol. अगर हमको सिम्बॉल यूज़ करना है डॉलर का, एम परसेंट का, कुछ सिम्बॉल यूज़ करना है अलग से आपका, तो हम लोग कौन से मेनू में जाएंगे, तो हम लोग जाएंगे इंसर्ट मेनू के अंदर। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव देखते हैं हम लोग। Second generation of computer consist of which of the following. अगर हम लोग सी, हम लोग सेकंड जनरेशन में हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो हम लोग यूज़ करते हैं आपका ट्रांजिस्टर यूज़ करते हैं हम लोग। क्या यूज़ करते हैं? ट्रांजिस्टर। पहले का हो जाएगा वैक्यूम ट्यूब्स, दूसरे में यूज़ करते हैं हम लोग ट्रांजिस्टर, हम लोग तीसरे में यूज़ करते हैं आपका क्या? एल एस I, और आपका चौथे में यूज़ करते हैं, तीसरे में यूज़ करते हैं V L S I use करते हैं हम लोग, याद रखना आपको। अब देखते हैं हम लोग फोर्टी सिक्स नंबर देखते हैं। In Word the mailing list is known as, आपका वर्ड में मेलिंग लिस्ट को हम लोग क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग कहते हैं डेटा सोर्स। जहाँ हम लोग मेल करते हैं उसको हम लोग कहते हैं डेटा सोर्स। अब देखते हैं हम लोग फोर्टी सेवन नंबर देखते हैं। What is the default font size of a new Word document based on the normal template. आपका बाय डिफ़ॉल्ट का साइज़ क्या होता है, अगर बात करेंगे फॉन्ट का, अगर अभी हम लोग टाइप करेंगे फॉन्ट को तो बाय डिफ़ॉल्ट उसका साइज़ क्या होगा, तो उसका आपको हो जाएगा इलेवन पॉइंट, मतलब आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग फोर्टी एट नंबर देखते हैं। The cache is used because reading external memory is very dash compare to speed of processor. आपको पता है हम लोग जो पढ़ते हैं ना तो वो हम लोग प्रोसेस करते हैं तो आपका कैश क्या होता है, आपका प्रोसेसर बहुत फास्ट है, लेकिन बिना कैश के क्या होता है ना, आपका एक्सटर्नल मेमोरी बहुत स्लो होता है। ये क्या होता है, बहुत स्लो होता है, इसीलिए हम लोग लाते हैं कैश को लाते हैं क्योंकि आपका प्रोसेसर का स्पीड और आपको मेमोरी का स्पीड को हम लोग बराबर करने के लिए यूज़ करते हैं, हम लोग कैश यूज़ करते हैं। अब देखते हैं हम लोग forty nine number, the difference between half adder and full adder is, आपका हाफ एडर एंड आपका हाफ फुल एडर में क्या फ़र्क होता है। अब याद रखना है कि आपका जो होता है हाफ एडर उसमें होता है दो इनपुट, और आपका जो होता है फुल एडर उसमें होता है तीन इनपुट, आपको ये याद रखना है। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं fifty number, the number of edge from the root of node is called. अगर हम हम लोग को नंबर ऑफ एज फाइंड करना है कहाँ से कहाँ तक, from the root to the node, हम लोग रूट के नोड तक हम लोग फाइंड करना है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, तो उसको हम लोग कहते हैं आपको डेप्थ कहते हैं। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन देखते हैं हम लोग। This structure has the same name as the constructor and it is predecessed by, आपका जो कंस्ट्रक्टर होता है और आपका डिस्ट्रक्टर होता है दोनों का आपको नाम सेम ही रहता है, ठीक है, लेकिन उसको हम लोग किससे हम लोग डिनोट करते हैं, इसका आपको जो ऑप्शन नंबर सी जो सिम्बॉल है इस सिम्बॉल से हम उसको डिनोट करते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू देखते हैं, ये क्या कह रहा है आपका, ये कह रहा है आपका the attribute age is calculated from date of birth, the attribute age, इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो आपको जो होगा डेट ऑफ बर्थ इसको हम डिराइव करेंगे आपका एज से, इसीलिए आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी डिराइव्ड। अब देखते हैं मतलब fifty three number, which device can that join various component of LAN. अगर आपको बहुत सारा लैन है उसको ज्वाइन करना है, काम किसका है, किसका है, तो इसका आपको जो ऑप्शन नंबर सी स्विच का काम क्या है, लैन को आपको ज्वाइन करना। अब देखते हैं fifty four number, which of this keyword must be use to inherit a class. अगर आपको क्लास को इनहेरिट करना है तो हम लोग कौन सा कीवर्ड यूज़ करेंगे, हम लोग यूज़ करेंगे आपका एक्सटेंड्स कीवर्ड, इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखते हैं fifty five, what is the correct H T M L tag for space. अगर हम लोग एच टी एम एल के अंदर स्पेस हम लोग को चाहिए तो हम लोग कौन सा टैग यूज़ करेंगे, आपको हो जाएगा option number D N B space चलो हम चाहते हैं उससे हम लोग को स्पेस मिल जाएगा।
अब देखते हैं हम लोग fifty six number, a compiler for a high level language that runs on one machine and produce code for different machine is called. आपका ऐसा कंपाइलर जो क्या होगा, जो आपको रन करेगा एक मशीन पे, ठीक है, उससे आपको कोड मिल गया, उस कोड को हम लोग सारे मशीन रन कर सकते हैं, तो उस तरह का कंपाइलर को हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं मल्टी पास कंपाइलर। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखते हैं हम लोग फिफ्टी सेवन नंबर देखते हैं, hardware that create sound from mathematical representation. आपका ऐसा हार्डवेयर जो हम लोग साउंड उसके लिए हम लोग क्रिएट कर सकते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं, इसका आपको जो ऑप्शन नंबर है साउंड सिंथेसाइजर, ठीक है। अब देखते हैं fifty eight number, you can jump to the next column by. अगर आपके पास टेबल बना हुआ है, उस टेबल में आपको एक कॉलम से लेके दूसरे कॉलम में जंप करना है, तो आप लोग किस तरह कर सकते हैं, इसका आपको जो ऑप्शन नंबर सी, मतलब क्या है, हम लोग प्रेस कर सकेंगे अल्ट प्लस डॉट एरो, ये कर सकते हैं। उसके अलावा हम लोग क्लिक कर सकते हैं, हम लोग माउस के थ्रू हम लोग मूव कर सकते हैं। इसका आपको हो जाएगा both of both of above. अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन देखते हैं। An electronic path that send signal from one part of computer to another part. आपका उस इलेक्ट्रॉनिक पार्ट को क्या कहते हैं, उसका काम क्या है, सिग्नल को एक जगह से लेकर दूसरी जगह जाना, उसको हम लोग कहते हैं, हम लोग उसको कहते हैं बस कहते हैं। फिफ्टी नाइन का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बस। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटी देखते हैं। Which type of switching is use in the internet. हम लोग इंटरनेट में कौन टाइप का, कौन टाइप का स्विचिंग करते हैं, आपको पता होना चाहिए कि हम लोग इंटरनेट के अंदर हम लोग यूज़ करते हैं पैकेट स्विचिंग को। तो सिक्सटी का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन देखते हैं हम लोग। You wish to justify text over the height of paper, which option will you choose. क्या करा आपने, हमको जस्टिफाई करना है text over the height of paper. हम लोग जो हाइट है उसके हिसाब से टेक्स्ट को हम लोग को जस्टिफाई करना है, तो हम लोग किस तरह ये काम कर सकते हैं। इसका आपको जो option number B, with the help of page setup from file menu. हम लोग फाइल मेनू में जाके हम लोग पेज सेटअप कर सकते हैं। ओके, अब देखते हैं हम लोग sixty two number, which of the following is not the part of standard office suite. अगर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के अंदर बहुत सारा सॉफ्टवेयर है तो आपको उन, उनमें से कौन से काम नहीं करता है। देखिए आपका डेटा माइक्रोसॉफ्ट का डेटाबेस भी होता है, इमेज एडिटर भी होता है, वर्ड प्रोसेसर होता है, तो आपका फाइल मैनेजर नहीं होता है, इसलिए इसका आपको option number B file manager. अब देखते हैं sixty three number, subscript, superscript, outline, emboss, engrave are known as. हम लोग इस सबको क्या कहते हैं, सुपर स्क्रिप्ट है, सब स्क्रिप्ट है, इन सबको हम लोग कहते क्या हैं। इसका आपको जो option number A font effect कहते हैं, इसको हम लोग क्या कहते हैं, फॉन्ट इफेक्ट कहते हैं। अब देखते हैं sixty four number, the ability to temporarily halt the CPU and use this time to send information on bus. अगर हम लोग सीपीयू को कुछ देर के लिए हॉल्ट करते हैं और हॉल्ट करने के बाद हम लोग दूसरा बस को भेजते हैं, इन्फॉर्मेशन भेजते हैं बस के थ्रू, उसको हम लोग क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को कहते हैं हम लोग टाइम, हम लोग कहते हैं साइकिल स्टीलिंग। इसका आपको हो जाएगा option number D cycle stealing. अब देखते हैं हम लोग सिक्सटी फाइव नंबर देखते हैं, ये क्या कह रहा है आपका, Fan in and fan out are the characteristics of, आपका फ़ैन इन और फ़ैन आउट किस टाइप का कैरेक्टरिस्टिक्स है? इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये दोनों को दोनों आपको लॉजिक फैमिली का आपका कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग सिक्सटी सिक्स नंबर देखते हैं। The number of edge from the node to deepest leaf. अगर हम लोग नोड से हम लोग डीपेस्ट डीपेस्ट लीफ जाएंगे, अब मान लीजिए आपका ये नोड है, ठीक है, अगर बीच में बहुत सारा रास्ता पड़ेगा, लेकिन सबसे जो नीचे रास्ता पड़ेगा, एक मिनट, सो सबसे नीचे जो आपको नोड रहेगा, सबसे नीचे नोड, वहाँ तक पहुँचने में हम लोग को हम उसको क्या कहते हैं, हम लोग उसको कहते हैं, आप के ट्री का क्या कहते हैं हम लोग, इसका आपको जो ऑप्शन नंबर ए, उसको हम लोग कहते हैं हाइट ऑफ ट्री कहते हैं, ठीक है। और एक नोड से हम लोग हम लोग जाएंगे डीपेस्ट नोड तक, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन देखते हैं हम लोग। Which of the following statement is correct, इन सब में से आपका कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा? तो इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बाकी सब गलत है। इसमें क्या कह रहे हैं, एक destructor has the same name at the class in which it is present. आपका जो डिस्ट्रक्टर है ना उसका नाम सेम रहेगा क्लास के नाम की तरह, बस फ़र्क क्या रहेगा इसमें आपको, आपका नहीं जो फ़र्क कुछ नहीं रहेगा, आपका डिस्ट्रक्टर का जो नाम रहेगा और आपका जो क्लास का नाम रहेगा वो दोनों सेम नाम रहेगा इसका, ये आपको सही है। अब देखते हैं sixty eight number, which of the following gives a logical structure and database graphically. इन सब में से अब कौन सा आपका है जो आपको लॉजिकल स्ट्रक्चर देगा graph with help of graph, इसका आपको जो ऑप्शन नंबर है इसको हम कहते हैं E R diagram, entity relationship diagram. ये क्या करता है, ऐसा काम क्या है, ऐसा काम ये कि आपको जो ग्राफ है उसको हम लोग लॉजिकली हम लोग शो कर सकते हैं। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन देखते हैं हम लोग। An R P C is initiated by, आपका आरपीसी का फुल फॉर्म क्या होता है, रिमोट प्रोसीड्योर कॉल। ये इसको आपको इनिशिएट कौन करता है आपको ये बताना है। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर बी, आपका जो क्लाइंट होता है उसका काम क्या होता है, आरपीसी को इनिशिएट करना, स्टार्ट करना। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तर, what is not type of inheritance. इन सब में से इनहेरिटेंस का टाइप कौन सा नहीं है? आपको पता है डबल इनहेरिटेंस नहीं होता है, सिंगल होता है, हायरार्किकल होता है, मल्टीपल होता है, मल्टी लेवल होता है, पर डबल नहीं होता है, इसलिए इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं हम लोग सिक्सटी वन नंबर देखते हैं, which is the correct C अब सी एस एस सिंटेक्स। इन सब में से सी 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 एस एस का आपको करेक्ट कौन सा सिंटेक्स होगा? तो हम लोग इनमें से आपको ऑप्शन नंबर जो डी है ये आपका राइट सिंटेक्स है अगर बात करेंगे सी एस एस को लेके। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू देखते हैं हम लोग, ये कह रहा है आपका which of the following capabilities is required for system program to execute more than one program at a time. मतलब क्या कह रहा है आपको कौन सा आपका कैपेबिलिटी है जिसकी हेल्प से हम लोग एक सिस्टम आपका एक से ज़्यादा काम कर सकते हैं एक बार में, उसको हम लोग कहते हैं मल्टीटास्किंग कहते हैं। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं हम लोग question number seventy three, interleaving the audio and video segment of a video clip together in a data file is. अगर हम लोग आपका ऑडियो को रिमूव करना और वीडियो को रिमूव करना और बाद में उसको ऐड करना, ठीक है, दो अलग अलग वीडियो, ऑडियो अलग है और वीडियो अलग है, उनको कंबाइन करने को क्या कहते हैं, इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, फ्लैटनिंग कहते हैं, ठीक है, आपको याद रखना पड़ेगा। अब देखते हैं question number six twenty four देखते हैं हम लोग, who is also known as father of jQuery.
आपका जे क्यूरी का फादर किसको कहते हैं? जे क्यूरी को किसने इन्वेंट किया था? आपको याद रखना पड़ेगा इसका आपको जो option number B John Rigg, ठीक है। जॉन रिग ने क्या किया था आपको? डिस्कवरी किया था आपको जे क्यूरी का। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव देखते हैं हम लोग। यू एल एस आई मतलब इसका बताना, आपको बताइए इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। ये आपको जब हम लोग यूज़ करते हैं कौन सी जनरेशन यूज़ करते हैं, इसका हम यूज़ करते हैं ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, हम लोग फोर्थ में यूज़ करते हैं यू एल एस आई को, ठीक है। अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, छोड़ी मैं, मैं ही आपको बता देता हूँ इसका आंसर। अब देखते हैं question number seventy six, shimmer, sparkle text, blinking background E T C are known as. हम लोग इसको क्या कहते हैं? आपको शिमर होता है, स्पार्कल होता है, ब्लिंक करता है आपका टेक्स्ट, इस पूरे को हम लोग क्या कहते हैं? इसको हम लोग कहते हैं टेक्स्ट इफेक्ट कहते हैं, ठीक है। आपको याद रखना है, इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं हम लोग question number seventy seven, how will you switch the toggle key either on और ऑफ। हम लोग टॉगल की को ऑन और ऑफ किस तरह कर सकते हैं? ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है आपको। देखिए अगर आपका जो नम्स लॉक है ना उसको हम लोग पाँच सेकंड तक प्रेस करेंगे लगातार तो आपका टॉगल, आपका टॉगल की हम लोग उसको ऑन कर सकते हैं और वहाँ से हम लोग उसको ऑफ कर सकते हैं। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग seventy eight number, switch to next window from current window use. अगर हम लोग एक विंडो से आपका दूसरे विंडो मूव करना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोग कौन सा शॉर्टकट की यूज़ करेंगे? सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आपको हो जाएगा अल्ट टैब हो जाएगा, ठीक है। हम लोग क्या करेंगे, अल्ट और टैब यूज़ करेंगे, इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन देखते हैं। Restore, restore down the size of maximise window is. अगर हम लोग मैक्सिमाइज जो विंडो करते हैं उसको चाहते हैं हम रीस्टोर कर लें, मतलब कि आपका जो विंडो है, ठीक है, उसको हम लोग मैक्सिमाइज कर लें। आपका जो मान लीजिए आपका पीपीटी खुला है उसको हम लोग चाहते हैं कि मैक्सिमाइज कर दें, तो हम लोग कौन से की यूज़ कर सकते हैं इसके लिए? इसका आपको जो ऑप्शन नंबर है अल्ट एफ फाइव, इसको प्रेस करेंगे ना, आपका जो की है, आपका जो विंडो साइज है ना, वो आपको बड़ा हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटी देखते हैं। टू मैक्सिमाइज और रिस्टोर सिलेक्टेड विंडो यूज। अगर आपको एक विंडो है, उस विंडो को चाहते हैं आपको मैक्सिमाइज कर दें, बड़ा कर दें, ठीक है, तो हम लोग किसको किसी हेल्प से हम काम कर सकते हैं। इसका आपको एट्टी का आपको हो जाएगा option number D, control plus F ten, इससे आपको बड़ा होगा और कंट्रोल प्लस एफ नाइन से आपको इसका, इससे आपका मिनिमाइज होगा। ये आपको यूज़ करते हैं मिनिमाइज के लिए, इसको यूज़ करेंगे हम लोग मैक्सिमाइज के लिए, आपको याद रखना है दोनों। अब देखते हैं हम लोग eighty one number, a machine language instruction format consist of. आपका जो मशीन लैंग्वेज होता है वो किस चीज़ से बना हुआ होता है? देखिए वो अपने अंदर दो चीज़ रखता है, एक क्या रखता है ऑप कोड और ऑपरेंड। ये क्या हो गया, ऑप कोड हो गया ऑपरेशन कोड, एक हो गया आपका ऑपरेंड। ऑपरेंड क्या हो गया आपका नंबर हो गया पाँच छः सात आठ। आपका ऑप कोड क्या हो गया आपका, ऑप कोड हो गया आपका प्लस माइनस डिवाइड, ठीक है, वो दोनों चीज़ रखता है। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं eighty four, eighty two number, half subtractor is use to perform subtraction of what. देखिए हम लोग हाफ सब्ट्रैक्टर से हम लोग किस कितने बिट को सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, तो हम लोग दो बिट यूज कर सकते हैं सब्ट्रैक्शन करने में। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं eighty three number, Which of the following is not an advantage of tree. इन सब में से जो ट्री यूज़ करते हैं हम लोग डीएस के अंदर, डेटा स्ट्रक्चर के अंदर, तो ट्री में से इसका कौन सा ऑप्शन है एडवांटेज नहीं है। देखिए इसका आपको जो ऑप्शन नंबर डी, हम लोग अनडू रीडू हम लोग ऑपरेशन नहीं कर सकते हैं ट्री के अंदर, आपको ये याद रखना है। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर डी। अब देखते हैं eighty four number, which of the following can access private data members और member function of a class. अगर हम लोग इन सब में से कौन सा आपको ऐसा होता है जो कि आपका प्राइवेट डेटा फंक्शन को और मेंबर फंक्शन ऑफ क्लास को एक्सेस कर सकता है, तो 84 का आपको जो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। Any member, any member function of class, किसी भी क्लास मेंबर फंक्शन उसके प्राइवेट डेटा को और या फिर उसके मेंबर फंक्शन को आपको एक्सेस कर सकता है। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं हम लोग 85 number, in E R diagram generalization is represented by. आपका ई आर डायग्राम में हम लोग यूज़ करते हैं जनरलाइजेशन, इसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं, हम लोग इसको डिनोट करते हैं ट्रायंगल से, आपको याद रखना है, ठीक है। अब देखते हैं eighty six number, what can be considered at the basic building block of digital circuit. अगर बात करेंगे हम कि आपका बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक कौन सा होता है डिजिटल सर्किट के अंदर, तो हम लोग यूज़ करते हैं लॉजिक गेट। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर है लॉजिक गेट, ठीक है, ये आपका बेसिक होता है। अब देखते हैं हम लोग 87 नंबर देखते हैं, which type of storage device is a BIOS. आपका जो बायोस होता है आपको वो किस टाइप का स्टोरेज डिवाइस होता है, तो देखिए 87 का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, वो प्राइमरी डिवाइस है, ठीक है, वो आपको बाय डिफॉल्ट अंदर में फिक्स रहता है, आप उसको चेंज नहीं कर सकते हैं। अब देखते हैं eighty eight number, using which of the, आपका जो बायोस होता है वो किसके अंदर होता है, आपका बायोस होता है रोम के अंदर होता है, आपको ये भी याद रखना है। अब देखते हैं eight number, using which of the following multiple inheritance in Java can be implemented. देखिए अगर जावा में अगर हम चाहते हैं मल्टीपल हम लोग इनहेरिटेंस करें तो हम लोग किसके हेल्प से काम कर सकते हैं, आपको पता है आपको लॉजिकली आपको मल्टीपल इनहेरिटेंस होना पॉसिबल नहीं है, लेकिन जावा में जो करते हैं हम लोग किसके हेल्प से करते हैं, हम लोग करते हैं इंटरफेस की हेल्प से। एट्टी एट, एट्टी एट के आप हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग एट्टी नाइन नंबर देखते हैं हम लोग, which H T M L attribute is use to define inline C S S. अगर आपको सी एस एस तीन टाइप होता है, इनलाइन, इंटरनल और एक्सटर्नल, आपको याद रखना है क्या होता है इसका टाइप, इनलाइन, इंटरनल और एक्सटर्नल होता है, ठीक है। अगर हम बात करेंगे कि इनलाइन सी एस एस को डिफाइन करेंगे तो किसके डिफाइन, किसके हेल्प से हम लोग डिफाइन कर सकते हैं, तो हम लोग स्टाइल नाम के एट्रीब्यूट से हम लोग ये डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं question number 90, what is the shortcut key you can press to create a copyright symbol. आपका जो कॉपीराइट सिम्बॉल होता है, अगर वो चाहते हैं टेक्स्ट में वो आ जाए तो उसके लिए हम लोग कौन सा शॉर्टकट की यूज़ करेंगे। देखिए ये अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम आ सकता है। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर है अल्ट कंट्रोल प्लस सी, इसके हेल्प से हम लोग जो सिम्बॉल होता है कॉपीराइट का बन जाएगा इसके हेल्प से। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 91 देखते हैं, how can you increase the font of size selected by one point every time. अगर आपका साइज आपका 11 से 12 करना है, 12 से 13 करना है, 13 से 14 करना है, मतलब आपका सिंगल पॉइंट में अगर चाहते हैं बढ़ाना साइज को तो किस तरह हम बढ़ा सकते हैं। देखिए इसका आपको जो ऑप्शन नंबर है बाय प्रेसिंग कंट्रोल प्लस आपका जो बिग ब्रैकेट, ठीक है, इसके हेल्प से आपको कम होता है, ये यूज़ करेंगे इससे आपको एक साइज कम होगा, इससे आपको एक साइज बढ़ जाएगा, ठीक है, आपको याद रखना है।
अब देखते हैं question number ninety two, the technique that tends storage capacity of main memory beyond the actual size of the main memory is ended. मान लीजिए अगर आपका मेन मेमोरी है वो आपका पाँच ही जी बी का है, मान लीजिए आपका पाँच सौ एम बी का है, पाँच एम बी का है, लेकिन अगर हम लोग उससे ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं तो इस तरह को हम लोग क्या कहते हैं, उसको कहते हैं हम लोग वर्चुअल स्टोरेज। मतलब एक्चुअल वो आपका है नहीं, लेकिन तब भी हम लोग उसको यूज़ कर रहे हैं, इसको कहते हैं हम लोग वर्चुअल स्टोरेज, ठीक है, आपको याद रखना पड़ेगा। अब देखते हैं हम लोग नाइन्टी थ्री नंबर देखते हैं, in which operation carry is obtained. अगर हम चाहते हैं कैरी आ जाए तो किसमें आएगा, इसका आपको ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। हम लोग अभी एडिशन करते हैं ना तो एक आपको होता है ना हासिल आ जाना, तो हासिल को हम कैरी कहते हैं, इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब देखते हैं ninety four number, which sorting algorithm is best. अगर बात करेंगे सारे एल्गोरिदम की शॉर्टिंग में तो बेस्ट कौन सा है, अब याद रखना है 94 का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी है। आपका जो होता है क्विक शॉर्ट, आपको बेस्ट एल्गोरिदम कहते हैं इसको हम लोग, ठीक है, आपको याद रखना है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 95 कहते हैं, which of the following also known as instance of class. ये आपका बहुत बेसिक क्वेश्चन है। आपका जो होता है इंस्टेंस ऑफ क्लास, ये किसको कहते हैं हम लोग, ये हम लोग कहते हैं ऑब्जेक्ट को कहते हैं, ठीक है, आपको याद रखना पड़ेगा। और ब्लू प्रिंट कहते हैं क्लास को कहते हैं। अब देखते हैं question number 96, key to represent relationship between tables is called. ऐसा कौन सा की है जिसका काम क्या है दो अलग अलग टेबल को उसके बीच में रिलेशनशिप पैदा करना। तो इसका आपको जो ऑप्शन नंबर सी फॉरेन की, ठीक है। आपका फॉरेन की क्या होता है, आपको एक की का फॉरेन की दूसरे की का प्राइमरी की होता है। तो फॉरेन की के से हम लोग दो अलग टेबल को हम लोग क्या कर सकते हैं, रिलेट कर सकते हैं, आपको याद रखना पड़ेगा। अब देखते हैं ninety seven number, which of the following data type is use to store command line argument. अगर हम लोग कमांड लाइन आर्गूमेंट यूज़ कर रहे हैं किसी भी लैंग्वेज के अंदर, तो हम लोग कौन सा डी एस को मतलब कि डेटा स्ट्रक्चर यूज़ करेंगे, डी डेटा टाइप यूज़ करेंगे, हम लोग यूज़ करेंगे स्ट्रिंग को। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी स्ट्रिंग। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 98 देखते हैं हम लोग, the only state transition that is initiated by the user itself it is. मान लीजिए आपका जो भी ट्रांजिशन होता है स्टेट का चेंजिंग होता है, तो हम लोग कौन सा, हम लोग यूज़र होता है वो कौन सा आपको इनिशिएट कर सकता है, तो यूज़र काम क्या है वो हम लोग, हम लोग किसी कर सकते हैं, हम लोग ब्लॉक को इनिशिएट कर सकते हैं। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब आज का लास्ट दो क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। Computer monitor work in which of the colour space. आप जो आपका जो मॉनिटर कलर होता है वो किस पे काम करता है, या वो सिंपल से पता है आर जी बी काम करता है। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अब देखते हैं आज क्वेश्चन नंबर लास्ट सौ number, what is full form of T I F F. आपका जो होता है टी आई एफ एफ ये क्या होता है और इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ये होता है आपका इमेज का एक तरह का फॉर्मेट होता है, आपका एक्सटेंशन होता है। इसका होता है फुल फॉर्म होता है आपको टैक्ट इमेज फाइल फॉर्मेट। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सौ का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आज का एक क्वेश्चन आपके लिए, ये क्वेश्चन क्या है आपका, changing the appearance of a document is called. अगर एक आपका इमेज है, आपका डॉक्यूमेंट है, उसके हम लोग अपीयरेंस को चेंज कर देते हैं तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, क्या कर, क्या कर रहे हैं, ठीक है, वो ये बताना है। आज ये वीडियो खत्म होता है। और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो लाइक करें और ये वीडियो शेयर करें उन लोग के लिए जिन्होंने सी एस के लिए अप्लाई किया है। आप लोग परेशान नहीं हो, एडमिट कार्ड आपको आज न कल आ जाएगा। और अगर आपको जो पीडीएफ चाहिए तो आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा। मैं रात में डेली पीडीएफ को अपडेट कर देता हूँ। तो थैंक यू वेरी मच.